Welcome back friends, ये हमारी video number ten class twelfth computer science with Python series के लिए। और हम डिस्कस कर रहे थे chapter number one Python revision tour को। और इस चैप्टर की प्रीवियस वीडियो में हमने टॉपिक स्टार्ट किया था लूपिंग को, यानी कि इटरेटिव स्टेटमेंट्स को। तो वहाँ पे हमने समझा कि फॉर लूप क्या है, इसका सिंटैक्स क्या है, वाइल लूप का हमने सिंटैक्स देखा। और इस वीडियो में अब हम देखने वाले हैं कि हम नेस्टिंग ऑफ लूप किस तरीके से करते हैं, यानी कि एक लूप के साथ दूसरे लूप को हम कैसे एग्जीक्यूट करेंगे। और साथ ही में हम जंपिंग स्टेटमेंट्स को भी समझने वाले हैं, यानी कि आपका ब्रेक एंड कंटिन्यू स्टेटमेंट किस तरीके से काम करता है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस वीडियो के लिए टॉपिक हमारा है नेस्टिंग, नेस्टिंग ऑफ लूप। तो देखिए सिंपल लूप को तो आपने प्रीवियस वीडियो में देखा था, उनको हम कैसे एग्जीक्यूट करते हैं। जब भी कोई लूप होता है तो उसमें फोर बेसिक प्रॉपर्टीज़ या फोर बेसिक स्टेप्स होते हैं, starting point, end point, steps and finally जो स्टेटमेंट्स उसकी वजह से एग्जीक्यूट होंगे, यानी कि बॉडी ऑफ द लूप। तो यहाँ पे देखिए जब भी हम नेस्टिंग की बात करते हैं, जैसे नेस्टिंग ऑफ लिस्ट है तो उसमें लिस्ट के अंदर लिस्ट होती है, नेस्टिंग ऑफ कंडीशनल स्टेटमेंट्स हमने देखा या नेस्टेड इफ हमने समझा, वैसे ही हम नेस्टिंग कर सकते हैं, यानी कि एक लूप के अंदर दूसरे लूप को हम एग्जीक्यूट कर सकते हैं। अब ये लूप आपके कोई भी हो सकते हैं, डायरेक्टली हम यहाँ पे कन्वर्ट करके देखते हैं। फॉर एग्जांपल एक लूप मैंने यहाँ पे चला दिया फॉर एक्स इन रेंज, और इसकी वैल्यू मैं देता हूँ फॉर एग्जांपल वन से लेकर सिक्स तक, यानी कि ये वन टू फाइव आपका चलेगा। स्टार्टिंग पॉइंट वन है, एंड पॉइंट फाइव है, एंड हमने यहाँ पे थर्ड आर्गुमेंट नहीं दिया है तो बाय डिफॉल्ट ये प्लस वन का इंक्रीमेंट लेने वाला है। तो मान लीजिए इसके अंदर एक और हम लूप चलाते हैं फॉर वाई इन रेंज, और इसको भी मैं चला देता हूँ वन से लेकर सिक्स तक। तो सिंपली केवल नेस्टिंग हमने समझनी है, पैटर्न्स तो आपने काफ़ी क्रिएट किए होंगे प्रीवियस क्लास में। एंड then मैं यहाँ पे सिंपली एक प्रिंट के अंदर लिख देता हूँ फॉर एग्जांपल वाई, चलिए हम लिख देते हैं, एंड इसको हम एंड भी कर देते हैं एक न्यू लाइन से, यानी कि ये सेम लाइन पे आपका प्रिंट होगा एंड एक प्रिंट मैंने यहाँ पे लिख दिया। तो देखिए ये तो सिंपल सा है, ये आई होप आपने प्रीवियस क्लासेस में किया होगा। तो यहाँ पे नेस्टिंग किस तरीके से हुई है, सबसे पहले तो ये देखना है कि लूप आपका प्रॉपरली एग्जीक्यूट हो। तो लूप यहाँ पे दोनों ही प्रॉपरली एग्जीक्यूट हुए हैं, वन टू फाइव दोनों ही एग्जीक्यूट हो रहे हैं, लेकिन एक लूप की बॉडी के अंदर दूसरा लूप है। और लूप की एक खासियत है कि जब तक उसकी जो वैल्यू है वो ट्रू होती है वो री एग्जीक्यूट होता रहेगा, यानी कि बार बार उसके जो स्टेटमेंट्स हैं वो एग्जीक्यूट होंगे। तो यहाँ पे देखिए सिंपल सा अगर एक्स को हम यहाँ पे लें तो एक x वेरिएबल है, एक y वेरिएबल है। तो सबसे पहले x की वैल्यू यहाँ पे होने वाली है वन। जैसे ही x की वैल्यू वन होती है आपका जो फ्लो ऑफ कंट्रोल है वो अंदर आएगा। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले y स्टार्ट होगा और y की वैल्यू भी वन से स्टार्ट होगी, तो y की वैल्यू वन हो गई यहाँ पे। एंड देन जो प्रिंट हो रहा है तो प्रिंट किसके अंदर हो रहा है, y के अंदर, यानी कि स्क्रीन पे जो आएगा वो आएगा while लूप की वजह से। और आने वाले क्या है, जो y में वैल्यू है। तो अभी प्रिंट यहाँ पे क्या होगा, सिंपली y के अंदर वन है तो वन ही प्रिंट होगा।
देन सेम लाइन पे आएगा। तो अब देखिए यहाँ पे यहाँ पे जो कंट्रोल है वो डायरेक्टली नीचे ना जाके वापस यहाँ पे रिपीट होता है, क्योंकि ये कंडीशन अभी जो है नॉट इक्वल टू फॉल्स है, ये फॉल्स नहीं हुई है। तो फॉल्स नहीं हुए तो री एग्जीक्यूट होगा, यानी कि वन के बाद वैल्यू इंक्रीमेंट होके टू होगी, तो वैल्यू टू एंड अगेन यहाँ पे प्रिंट क्या होने वाला है, again two, then again repeat होगा तो वैल्यू y की थ्री, तो यहाँ पे थ्री प्रिंट होगा, then value four and five and four and five. जैसे ही यहाँ पे ये फॉल्स होता है देन ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट नहीं होगा तो कंट्रोल सीधा यहाँ पे आएगा। फ्लो ऑफ कंट्रोल में हमने देखा तो ये प्रिंट है, इस प्रिंट का कोई काम नहीं है, केवल न्यू लाइन के लिए है। यानी कि अब जो भी काम होगा, जो भी स्क्रीन पे प्रिंट होगा वो नई लाइन से प्रिंट होगा, यानी कि कर्सर हमारा स्क्रीन पे एक तरीके से यहाँ पे को है। देन ये री एग्जीक्यूट होगा क्योंकि अभी ये वाली कंडीशन भी हमारी फॉल्स जो है नहीं हुई है। तो पहले इसमें वैल्यू जो थी, जो वैल्यू यहाँ पे एक्स वेरिएबल होल्ड कर रहा था वो वन था, अब ये वैल्यू इंक्रीमेंट होके टू हो जाएगा। तो जैसे ही वैल्यू टू होती है अगेन ये अंदर आया एंड री एग्जीक्यूट ये दोबारा होगा, यानी कि यहाँ पे वाई की वैल्यू दोबारा वन टू थ्री फोर फाइव सभी चलने वाली है। तो अगेन सेम यहाँ पे वैल्यू चलेगी एंड जो प्रिंट होगा वो अगेन वन टू थ्री फोर five. अब देखिए one two three four five क्यों आ रहा है, क्योंकि हम x को यहाँ सॉरी y को यहाँ पे प्रिंट कर रहे हैं एंड y की वैल्यू हर बार वन टू थ्री फोर फाइव यहाँ पे आएगी। और अगर हम यहाँ पे x लिखते, फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर x होता तो हम क्या करते, तो यहाँ पे देखिए जो x की वैल्यू है, x की वैल्यू यहाँ पे फाइव टाइम y की value one two three four five execute तो हो रही है, लेकिन जो वैल्यू यहाँ पे है, जो वेरिएबल है वो x है, तो x की वैल्यू सबसे पहले वन है, तो फाइव टाइम्स क्या प्रिंट हो जाता, one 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 one. Then second time x की वैल्यू टू है तो टू टू इस तरीके से, यानी कि आप x कीजिए, y कीजिए या स्टार लगाइए, जो भी सिंबल आप यहाँ पे लगाएंगे वो एज इट इज़ यहाँ पे प्रिंट होने वाला है। तो आई होप आपको नेस्टिंग यहाँ पे समझ में आया होगा कि नेस्टिंग में केवल ये देखना है कि आपका इंटरनल लूप कितने टाइम्स रिपीट हो रहा है, क्योंकि आउटपुट वाले क्वेश्चंस में काफ़ी तरी, इस तरीके के आएंगे, वहाँ पे नेस्टिंग की जाती है। तो आई होप आपको फॉर के साथ यहाँ पे दूसरा फॉर तो आ गया। अब इसी लूप को मान लीजिए अगर हमको वाइल में कन्वर्ट करना है कंप्लीटली, अगर वाइल में हम कन्वर्ट करें तो केवल हमको क्या देखना है, ये और ये चीज़ें जो है हमको वाइल में एज इट इज़ पुट करनी होंगी। तो एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए x इक्वल्स टू वन, क्योंकि जो आउटर लूप है वन से स्टार्ट हो रहा है, तो x की वैल्यू वन यहाँ पे है। एंड वाइल ये कब तक चले, जब तक x इज लेस देन या इक्वल्स टू फाइव नहीं होता। देखिए लेस देन इक्वल्स टू क्यों, क्योंकि यहाँ पे तो बाय डिफॉल्ट एक कम तक ये चलता है, लेकिन यहाँ पे हमने इक्वल्स टू भी दे दिया तो डायरेक्टली फाइव तक चलेगा। देन अगेन इसके अंदर हमने इंक्रीमेंट भी करना है x equals to x plus one. तो सिंपल सा ये लूप तो पूरा कन्वर्ट हो गया। इसके बाद देखिए y की जो वैल्यू है, अगर हम यहाँ पे स्टार्टिंग में y को वन ले लेते हैं तो क्या होगा, लूप की बॉडी के अंदर दूसरा लूप है और लूप की बॉडी के अंदर ही y की वैल्यू हर बार वन से स्टार्ट हो रही है। तो जो इंटरनल लूप है इसका जो y है ये हम यहाँ पे ना देके इसको हमने यहाँ देना पड़ेगा, यानी कि y equals to one एंड then यहाँ पे condition while y is less than equals to five, y plus one and finally बाहर x equals to x plus one. तो देखिए कन्वर्ट हो गया। देन सिंपली जो हम यहाँ पे प्रिंट कर रहे हैं वो प्रिंटिंग स्टेटमेंट आपका यहाँ पे आएगा एंड जो न्यू लाइन का प्रिंटिंग स्टेटमेंट है वो यहाँ पे को आ जाएगा। तो सिंपल सा है, जैसे हमने इसमें काम किया था सेम वही रिपीट करके हमने इसको टोटली कन्वर्ट किया है। यानी कि नेस्टिंग में हो सकता है फॉर के अंदर आपका वाइल हो या वाइल के अंदर आपका फॉर भी हो सकता है या दोनों मिक्स भी हो सकते हैं। तो आई होप आपको नेस्टिंग यहाँ पे समझ में आई होगी। तो अब हम देखते हैं जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक यहाँ पे है जंपिंग स्टेटमेंट। तो देखिए नेक्स्ट जो टॉपिक है जंपिंग स्टेटमेंट्स। तो जंपिंग स्टेटमेंट जैसे कि नाम ही बता रहा है जंप करने में हेल्प करेंगे। तो जंप करने में किसको हेल्प करेंगे? अगर हम लूप के अंदर हैं और लूप से हमने किसी कंडीशंस के बेसिस पे जंप करना है, लूप को टर्मिनेट करना है, तो इसी के लिए हमारे जंपिंग स्टेटमेंट्स यूज होते हैं। तो दो तरीके के जंपिंग स्टेटमेंट है, एक तो ब्रेक है और एक हमारा कंटिन्यू है। ब्रेक क्या करता है? ब्रेक सिंपली आपका ब्रेक करेगा, एक लूप को ब्रेक करके जो फ्लो ऑफ कंट्रोल है उसको लूप के बाहर लेकर के जाता है, और जो कंटिन्यू है, कंटिन्यू अपने बाद की जितनी भी चीज़ें हैं उनको स्किप करके जो कंट्रोल है वो लूप के टॉप पे पहुंचा देता है। तो चलिए इसको डायरेक्टली एग्जांपल से समझते हैं। तो फॉर एक्स इन रेंज मैंने यहाँ पे कर दिया वन कॉमा सिक्स, यानी कि वन टू सिक्स ये चलने वाला है। एंड मैं कंडीशन यहाँ पे लिख देता हूँ if x equals to equals to three, तो सिंपली हमारा ब्रेक हो जाए। और इसके बाहर मैं एक चीज़ लिख देता हूँ प्रिंट में, मैंने यहाँ पे लिख दिया वैल्यू इज़, जो वैल्यू है वो चलिए हम x को ही प्रिंट कर देते हैं। तो देखिए इतना ही कोड मैंने यहाँ पे लिखा है। तो यहाँ पे देखिए x की वैल्यू सबसे पहले वन होने वाली है तो वन वैल्यू होगी, x की वैल्यू थ्री नहीं हुआ, थ्री अभी नहीं हुई है तो ब्रेक यहाँ पे एग्जीक्यूट नहीं होगा, डायरेक्टली प्रिंट स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा। तो प्रिंट एक्स में क्या आने वाला है, वन आने वाला है। देन अगेन री एग्जीक्यूट होगा क्योंकि कंडीशन फॉल्स नहीं हुई है, तो वैल्यू टू होगी तो टू में भी ब्रेक नहीं है तो सीधा वैल्यू टू भी प्रिंट होगी। देन अगेन थर्ड टाइम जैसी ही वैल्यू थ्री होती है तो ये एग्जीक्यूट होगा और ये पूरा जो लूप है ये ब्रेक हो जाएगा, यानी कि इसके बाद ये एग्जीक्यूट नहीं होने वाला है। इसके अलावा अगर मैं यहाँ पे ब्रेक की जगह कंटिन्यू करता हूँ, ब्रेक की जगह मान लीजिए हमने यहाँ पे कंटिन्यू किया, तो कंटिन्यू में क्या होगा, देखिए सबसे पहले जो वन है वो तो प्रिंट होगा ही, जो टू है वो भी प्रिंट होगा, थ्री पे कंटिन्यू हो रहा है। तो जो ब्रेक है, ब्रेक ने सबसे पहले क्या किया, कंट्रोल यहाँ से सीधा बाहर लेकर के आता है, यानी कि लूप के बाहर ही लेकर के आएगा। लेकिन कंटिन्यू है तो कंटिन्यू सिंपली क्या करता है, कंटिन्यू टॉप पर ले जा देता है, कंटिन्यू जो एग्जीक्यूशन है उसको यहाँ पहुँचा देगा। यानी कि इसके बाद जैसी वैल्यू थ्री होगी, कंटिन्यू हो गया, कंट्रोल जो है दोबारा ऊपर चला गया, तो यहाँ पे प्रिंट वाला स्टेटमेंट एग्जीक्यूट नहीं होगा। तो यानी कि यहाँ पे थ्री प्रिंट नहीं होगा, दोबारा ऊपर गया तो उसके बाद डायरेक्टली फोर एंड फाइव हमारा प्रिंट होगा।
तो आई होप आपको समझ में आया होगा कि जो ब्रेक है वो एक लूप को ब्रेक करता है एंड कंटिन्यू आपका स्किप करता है अपने के अपने बाद जितने भी स्टेटमेंट्स हैं। अब देखिए कई बार ऐसा भी होता है कि प्रिंट स्टेटमेंट यहाँ पे ना लिख के अगर मैं यहाँ पे टॉप पे लिख दूँ, अगर मैं यहाँ पे प्रिंट स्टेटमेंट लिख देता हूँ तो फिर क्या होगा? तो देखिए सबसे पहले वन प्रिंट होगा, अगर हम ब्रेक लगाते हैं कंटिन्यू की जगह टू प्रिंट होगा, थ्री भी प्रिंट होगा, लेकिन जैसे ही थ्री प्रिंट हो जाएगा उसके बाद यहाँ पे जो है ब्रेक हो चलेगा, तो उसके बाद फोर एंड फाइव नहीं आने वाले हैं। लेकिन अगर हम यहाँ पे कंटिन्यू में करते हैं तो कंटिन्यू से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, हर एक चीज़ आएगी, यानी कि आउटपुट में वन टू थ्री फोर फाइव सभी मिलेगा। क्यों? क्योंकि इसके बाद कोई भी स्टेटमेंट है ही नहीं, यानी कि कोई ना कोई प्रिंटिंग स्टेटमेंट है ना कोई और स्टेटमेंट है, तो यहाँ पे स्किप कुछ भी नहीं होने वाला है। तो आई होप आपको समझ में आया होगा ब्रेक एंड कंटिन्यू। अब देखिए कई बार ब्रेक एंड कंटिन्यू साथ में भी होते हैं। अब मान लीजिए यही हमारा कोड है और इसके अंदर सिंपली वन से लेकर फाइव तक ये चलेगा, तो यहाँ पे वन प्रिंट होगा, देन टू, देन थ्री. जैसे ही थ्री होता है तो देखिए यहाँ पे कंटिन्यू आ गया। कंटिन्यू के आते ही क्या होगा, सीधे स्किप होके ऊपर आ जाएगा, तो ब्रेक हमारा चलने वाला ही नहीं है। और अगर इसको हम उल्टा कर दें, ब्रेक पहले हो कंटिन्यू बाद में हो, तो पहले ही ब्रेक हो जाएगा, तो कंटिन्यू तक जो हमारा कंट्रोल है, एग्जीक्यूशन है, वो पहुंचेगा ही नहीं। तो दोनों साथ भी हो सकते हैं, लेकिन उतना फ़ायदा इनका नहीं होता है। तो आई होप आपको यहाँ पे नेस्टिंग ऑफ लूप समझ में आया होगा, जंपिंग स्टेटमेंट समझ में आए होंगे। तो ये हमारी लास्ट वीडियो है इस चीज़ के लिए। देन नेक्स्ट वीडियो से हम जो हमारे डेटा टाइप हैं, भले वो स्ट्रिंग हो, टपल हो, डिक्शनरी हो, उनको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो इसी के साथ हमारी ये वीडियो भी खत्म होती है, वीडियो नंबर टेन। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, वीडियो नंबर इलेवन।